हेलो फ्रेंड्स, मेरे kitchen में स्वागत है। आज हम बनाएंगे स्टीम वाला मोमोस। उसके लिए हमने ये मैदा लिया है, पनीर को हमने कद्दूकस कर लिया है, बंदा गोभी कद्दूकस, गाजर कद्दूकस, इस तरह से शिमला मिर्च को कट किया है, एक हरा मिर्च को कट किया है, दो कप मैदा, नमक, थोड़ी थोड़ी सी पानी डालकर गूँथेंगे। इसको ज़्यादा नरम नहीं गूँथेंगे। मैदा को हमने अच्छे से गूँथ लिया है। अब हम इसे आधा घंटा के लिए रख देंगे रेस्ट के लिए। लहसुन, अदरक पेस्ट को बना लेंगे। रिफाइन तेल दो चम्मच डालेंगे रिफाइन तेल, जीरा, हरा मिर्च, शिमला मिर्च, गाजर, कद्दूकस किया हुआ गाजर। सब्जी को ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। कद्दूकस किया हुआ बंदा गोभी, स्वाद अनुसार नमक, अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन को पेस्ट को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो इसे ठंडा करके वेज मोमोस बना सकते हैं, लेकिन आज हम बना रहे हैं पनीर मोमोस, तो हम डालेंगे इसमें कद्दूकस किया हुआ पनीर। हमारी सभी सब्जियां मिक्स होके रेडी हो चुकी है। तो अब हम इसे थोड़ा गैस बंद करके ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। स्टीम करने के लिए हमने इस तरह से इडली का जार लिया है। पानी डाल देंगे। इस तरह का छन्नी लिया है, तो हमारा छन्नी आराम से इस तरह से इसके अंदर आ जाएगा। तो हमारा मोमोस के लिए स्टीम के लिए परफेक्ट है। एक चम्मच रिफाइन तेल डाल के इस तरह से छन्नी को ब्रश कर देंगे। सब्जी हमारी ठंडी हो चुकी है, मोमोस के लिए परफेक्ट बन चुका है। अब हमारा आटा भी इस तरह से हो गया है। तो अब हम बनाएंगे मोमोस। इस तरह से हम छोटा सा मैदा का लोई को ले लेंगे। से हम पतला इसको बेल लेंगे। इस तरह से हमने बेल के तैयार कर लिया। अब हम इसे ऐसे एक चम्मच इसमें सब्जी को डाल देंगे। फिर इस तरह से ऐसे पकड़ लेंगे और इसको हम इस तरह से चिपकाते जाएंगे। हमारा मोमोस इस तरह से तैयार हो जाएगा। मोमोस हमारा बन के रेडी हो चुका है। इस तरह से हम स्टीम के लिए छन्नी के अंदर इसको रख देंगे। स्टीम देने के लिए इसको मोमोस को छन्नी के अंदर डाल देंगे। पंद्रह से बीस मिनट हम इसको स्टीम के लिए बैठा देंगे। हमारा मोमोस में स्टीम हो चुका है, तो अब हम गैस को बंद कर देंगे। स्टीम मोमोस बन के सर्व के लिए रेडी हो चुका है। इसे टमाटर की तीखी चटनी के साथ सर्व करें। स्टीम मोमोस बनाने की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने kitchen में ज़रूर ट्राई करें। धन्यवाद।